रेखीय समीकरण। सबसे पहले हम एक चर के रेखीय समीकरण की समीक्षा करते हैं। हम उस समीकरण के प्रकार जानते हैं। दो एक्स जमा शून्य बराबर चार, x जमा तीन बराबर शून्य, तीन एक्स जमा पाँच बराबर शून्य एक चर के रेखीय समीकरण हैं। रेखीय समीकरण दो एक्स जमा चार बराबर शून्य, x बराबर घटा दो। घटा दो को रेखीय समीकरण का मूल कहा जाता है। दो चरों का रेखीय समीकरण। एक व्यक्ति बाजार जाता है और वह छह अंडे और एक ब्रेड खरीदता है और वह दुकानदार को रुपए तीस का भुगतान करता है। इस जानकारी को एक समीकरण के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। एक अंडे की कीमत x रुपए और एक ब्रेड की कीमत y रुपए मान लेते हैं। इसीलिए 6x जमा y बराबर तीस। यह दो चरों का रेखीय समीकरण है। Ax जमा by जमा c बराबर शून्य प्रकार का एक समीकरण जहां a शून्य के बराबर नहीं है, b शून्य के बराबर नहीं है और x और y चर हैं। दो चरों का रेखीय समीकरण कहा जाता है। हम एक उदाहरण की मदद से इसे समझते हैं। दो एक्स जमा तीन वाई बराबर नौ को ax जमा by जमा c बराबर शून्य के रूप में लिखें। हल दिया गया है दो एक्स जमा तीन वाई बराबर नौ। इसे निम्न रूप से लिखा जा सकता है। दो एक्स जमा तीन वाई घटा नौ बराबर शून्य, जो ax जमा by जमा c बराबर शून्य के रूप में है, जहां a बराबर दो, b बराबर तीन, c बराबर घटा नौ है।